नमस्कार, Arunachal Samachar में आपका स्वागत है। मैं हूं nguri शोभा। आइए बुलेटिन में सबसे पहले देखते हैं मुख्य समाचार। उप मुख्यमंत्री Chowna Mein ने पापुमपारे जिले के Jollang में Poma नदी पर नवनिर्मित पुल का किया उद्घाटन। राजधानी क्षेत्र के ESS sector में प्रोटेक्शन वाल का उद्घाटन करते हुए कोविड 19 महामारी के बावजूद विकास कार्य को दी जा रही प्राथमिकता। Arunachal Pradesh Police के विशेष जांच दल ने एक्सिस बैंक में हुई धोखाधड़ी के मामले में दो और अभियुक्तों को किया गिरफ्तार। राजधानी Itanagar में मादक पदार्थों की तस्करी करने वाले गिरोह का भांडाफोड़ करते हुए सात लोगों की की गिरफ्तारी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह रूस की तीन दिन की यात्रा पर रवाना। इससे पहले कल रक्षा मंत्री ने कल लद्दाख की स्थिति पर प्रमुख रक्षा अध्यक्ष बिपिन रावत और तीनों सेनाध्यक्षों के साथ की उच्चस्तरीय बैठक। उप मुख्यमंत्री Chowna Mein ने आज राजधानी क्षेत्र के Jollang में Poma नदी पर बने डबल लेन के पुल का उद्घाटन किया। उन्होंने कहा कि कोविड 19 महामारी के बावजूद परियोजना एजेंसियों ने विकास कार्यों की गति को जारी रखा और प्राथमिकता के आधार पर इस पुल के निर्माण को पूरा किया। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि इससे Jollang क्षेत्र और आसपास के गांवों के लोगों को आवागमन में सुविधा होगी और आर्थिक गतिविधियों को भी बढ़ावा मिलेगा। श्री मेन ने कहा कि राज्य सरकार राजधानी क्षेत्र का चहुमुखी विकास कर जन आकांक्षाओं को पूरा करने का हर संभव प्रयास कर रही है। इस अवसर पर विधायक ताना हाली तारा, लोक निर्माण विभाग के आयुक्त कालिंग तायेंग, सचिव वाई डब्ल्यू रिंगू, मुख्य अभियंता अतुप लेगो और कातुम वागे सहित कई गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। उप मुख्यमंत्री Chowna Mein ने राजधानी क्षेत्र के ESS sector में भूस्खलन से क्षतिग्रस्त सड़क की मरम्मत कार्य के तहत करीब 34 मीटर ऊंचे प्रोटेक्शन वाल का उद्घाटन किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि करीब दो साल से बंद पड़े इस सड़क के खुल जाने से राजधानी क्षेत्र में यातायात में सुविधा होगी। श्री मेन ने कहा कि राजधानी क्षेत्र में चल रही विकास परियोजनाओं की गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक कदम उठाए गए हैं। इस अवसर पर स्थानीय विधायक तेची कासो ने कहा कि कोविड महामारी के चलते ज्यादातर कामगारों के अपने गृह राज्य में चले जाने से विकास कार्य प्रभावित हुआ है। उन्होंने कहा कि मानसून को देखते हुए सीसी रोड और अन्य सड़क परियोजनाओं के कार्य में विलंब हो रहा है। श्री कासो ने राजधानी क्षेत्र के लोगों से जिला प्रशासन और परियोजना एजेंसी के साथ सहयोग की अपील की।
तो Itanagar जनता के लिए यहाँ बाईपास रोड है तो ये सभी के लिए अच्छा सुविधा एक मिलेगा। ये एक गौरव करने का बात है Itanagar का जनजात भाई बहन का लिए। और जितना ऑफिस जो आने जाने वाला लोग का लिए भी सुविधा यहाँ से होगा। और ये Itanagar का एक ही रोड है, बाईपास रोड। सबसे एक हम लोग का डिफिकल्ट है ये जो है आपका कोविड नाइन्टीन का वजह, यहाँ का जितना जो लेबर है वो सब चला गया है। चला गया मतलब मैक्सिमम लोग तो भागे गया है एक डर से ना। तो वो जब तक वापस नहीं आता, लेबर का जब तक वो वापस नहीं आता है तब तक काम करने में थोड़ा सा हम लोग को भी और थोड़ा बहुत तकलीफ तो उठाना पड़ेगा, क्योंकि अभी वर्षा का सीजन है और जो है इसी में हम लोग सीमित कंक्रीट का काम इस वर्षा में हम कर भी नहीं सकता। इसका साथ और इसी में आप सभी को भी साथ देना पड़ेगा कि।
Arunachal Pradesh Police के विशेष जांच दल ने एक्सिस बैंक में हुई धोखाधड़ी के मामले में दो और अभियुक्तों को पकड़ने में सफलता पाई है। प्रदेश पुलिस के प्रवक्ता ने जानकारी देते हुए कहा है कि एक्सिस बैंक में Arunachal Pradesh Police welfare fund के करीब 42 लाख रुपए को अवैध तरीके से निकाल लिया गया था, जिसमें बैंक के ही कुछ कर्मचारी शामिल थे। एसआईटी के एसपी नवदीप सिंह बरार के नेतृत्व में जांच टीम ने बैंक के वरिष्ठ अधिकारियों की मदद लेते हुए अब तक चार बैंक कर्मचारियों को हिरासत में ले लिया गया है और धोखाधड़ी से निकाली गई पूरी रकम बरामद कर ली गई है। वहीं राज्य पुलिस ने हेरोइन की तस्करी के आरोप में सात लोगों को हिरासत में लिया है। इनमें आईआरबीएन के दो जवान भी शामिल हैं। पुलिस ने अवैध हेरोइन की खरीद में उपयोग किए गए वाहन सहित लगभग सवा तीन लाख रुपए नकद बरामद करते हुए शेष बारह लाख रुपए से ज्यादा की बैंक में जमा राशि फ्रीज कर दी है।
इसमें जिनके नाम है सूरज कुमार सिंह, जो कि उसका परमानेंट एड्रेस यहाँ का बिहार का है और जो कि यहाँ पे असम साइड में रहता था, गोहपुर के पास। और उसने उसका जो मेन इन्वॉल्वमेंट थी, जो यहाँ से जो मेन जो कॉन्स्पिरेसी के तहत करते थे कि Itanagar कैपिटल कॉम्प्लेक्स में जो ट्रैफिकर्स थे वो इसको यूज़ करके एज ए ड्राइवर, वो जो एज ए कुरियर का काम करता था, जो गुवाहाटी से जो ड्रग्स आती थी, सिंथेटिक ड्रग्स जैसे हीरोइन है, तो उसकी डीलिंग करवा के उसके साथ वो खुद भी कंज्यूम करता था और कुछ कट, कुछ पैसे उसको मिलते थे एज ए कट, वो उसको लेके ड्रग्स की वो जो गुवाहाटी से Itanagar को फेरी होती थी उसके लिए यूज़ करता था। इसमें एक और नाम लिखा है राजन ब्रह्मा, वो भी इसका मेन कंप्लिस था। अभी इसको हमने अरेस्ट किया है। इससे अभी हमें आ, हमें एक सस्पेक्टेड है कि और भी ड्रग्स जो है आ, जो हमारी जो पहले बरामद की गई थी उससे कुछ और जो ड्रग्स है कहीं इन्होंने कहीं छुपा रखी है, तो वो उसकी इंटेरोगेशन अभी जारी है। इसका हमने रिमांड लिया है। इसके बाद इसकी इंटेरोगेशन जो जो नाम निकलेंगे तो हम इसको आगे फर्दर कार्रवाई करेंगे।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह तीन दिन की रूस यात्रा पर आज सुबह मॉस्को के लिए रवाना हो गए। एक ट्वीट में श्री सिंह ने कहा कि इस दौरान वे दोनों देशों के बीच रक्षा और सामरिक भागीदारी को और मजबूत बनाने के तौर तरीकों पर बातचीत करेंगे। रक्षा मंत्री ने कहा कि वे मॉस्को में आयोजित होने वाली विजय दिवस परेड में भी भाग लेंगे। द्वितीय विश्व युद्ध में रूस और मित्र देशों के विजय प्राप्त करने की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर बुधवार को मॉस्को में विजय परेड आयोजित की जाएगी। श्री सिंह रूस के रक्षा मंत्री के निमंत्रण पर वहां जा रहे हैं। इस कार्यक्रम का आयोजन 9 मई को होना था, लेकिन कोविड 19 महामारी को ध्यान में रखकर इसे स्थगित कर दिया गया था। इससे पहले रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कल लद्दाख की स्थिति पर प्रमुख रक्षा अध्यक्ष बिपिन रावत और तीनों सेनाध्यक्षों के साथ उच्च स्तरीय बैठक की। बैठक के बाद सशस्त्र सेनाओं को वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी पर चीन की सेना के आक्रामक रवैये से निपटने के लिए पूरी आजादी दी गई। बैठक में चीन के साथ सीमा पर चौकसी के अलग-अलग रणनीतिक तरीके अपनाने पर भी चर्चा हुई। सेना के शीर्ष अधिकारियों से जल, थल और वायु सेना पर चीनी गतिविधियों की कड़ी नजर रखने को कहा गया है। पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्रालय ने आठ उत्तर पूर्वी राज्य स्वास्थ्य सुविधाएं बढ़ाने, विशेषकर संक्रामक रोगों के प्रबंधन के लिए बुनियादी ढांचे के विकास के वास्ते एक अरब नब्बे करोड़ रुपए मंजूर करने का फैसला किया है। केंद्रीय पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्री जितेंद्र सिंह ने कल एक वर्चुअल बैठक में उत्तर पूर्व पर विशेष ध्यान देने के साथ विकास आकांक्षी जिलों में कोविड की स्थिति और स्वास्थ्य सुविधाओं की समीक्षा की। बैठक में पूर्वोत्तर के 14 विकास आकांक्षी जिलों के स्वास्थ्य सचिवों, उपायुक्तों और स्वास्थ्य अधिकारियों ने भाग लिया। डॉक्टर सिंह ने बैठक में कहा कि विकास आकांक्षी जिलों की अवधारणा उनचास प्रमुख संकेतकों पर आधारित है, जिनमें स्वास्थ्य सेवा की स्थिति एक महत्वपूर्ण घटक है। उन्होंने कहा कि पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्रालय ने पूर्वोत्तर राज्य को स्वास्थ्य संबंधी परियोजनाओं के लिए प्रस्ताव भेजने का विकल्प दिया है। डॉक्टर सिंह ने कहा कि असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मणिपुर, सिक्किम, मिजोरम और नागालैंड से प्रस्ताव मिले हैं, जबकि आठवें राज्य त्रिपुरा से प्रस्ताव का इंतजार है। मिजोरम के कुछ इलाकों में आज तड़के पाँच दशमलव तीन तीव्रता का भूकंप आया। राष्ट्रीय भूकंप विज्ञान केंद्र के अनुसार आज तड़के चार बजकर दस मिनट पर आए इस भूकंप का केंद्र चम्फाई जिले से 27 किलोमीटर दूर दक्षिण दक्षिण पश्चिम में 20 किलोमीटर की गहराई में स्थित था। पूर्वी तुईपुई में तुईपुई रल के इलाकों में भी भूकंप के झटके महसूस किए गए। स्थानीय लोगों ने बताया कि आधे घंटे के बाद दोबारा ये झटके महसूस किए गए। पुलिस के अनुसार नुकसान की कोई खबर नहीं है। हालांकि झटकों के कारण कई मकान, इमारतें, चर्च और सामुदायिक भवनों में दरार आ गई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मिजोरम के मुख्यमंत्री जोरमथंगा से बात कर भूकंप की जानकारी ली। एक ट्वीट में श्री मोदी ने कहा कि उन्होंने मुख्यमंत्री को केंद्र की ओर से हर संभव सहायता देने का आश्वासन दिया है। देश में कोविड 19 से ठीक होने वालों की संख्या दो लाख सैंतीस हजार एक सौ छियानवे हो गई है। स्वस्थ होने वालों की दर पचपन दशमलव सात सात प्रतिशत पहुंच गई है। पिछले 24 घंटों के दौरान 9,440 लोग ठीक हुए हैं और एक लाख चौहत्तर हजार से अधिक रोगियों का इलाज चल रहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि पिछले 24 घंटों में 14,821 नए मामले सामने आने के बाद कुल संक्रमितों की संख्या चार लाख पच्चीस हजार हो गई है। एक दिन में चार सौ पैंतीस पैंतालीस लोगों की मौत होने से मृतकों की संख्या तेरह हजार छह सौ निन्यानवे हो गई है। इधर अरुणाचल प्रदेश में कोविड के कुल सक्रिय मामलों की संख्या 118 हो गई है, जबकि 21 रोगी स्वस्थ हो चुके हैं। राज्य के स्वास्थ्य सेवा निदेशालय के अनुसार 19 जून से 21 जून के बीच एनडीआरएफ के 15 जवान भी कोविड 19 से संक्रमित पाए गए हैं। ये सभी पश्चिम बंगाल में हाल ही में आए तूफान के दौरान राहत कार्यों के लिए वहां भेजे गए थे। वहीं राजधानी क्षेत्र Itanagar से भी कोविड संक्रमण के 4 और मामले दर्ज किए गए हैं। इन सभी का इलाज किया जा रहा है। राज्य में अब तक 19,000 से ज्यादा लोगों की कोविड 19 जांच के लिए सैंपल लिए जा चुके हैं। अपर सुबनसिरी जिले के स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर तापे दाकपे ने ऑल तागिन छात्र संघ द्वारा क्वारंटीन सेंटर्स में जांच को लेकर उठाए गए सवालों के जवाब में कहा कि एसओपी के अनुसार क्वारंटाइन सेंटर में आने वाले लोगों का 3 दिन में कोविड जांच के लिए सैंपल लिया जाता है। उन्होंने कहा कि स्वास्थ्य विभाग नियमित क्वारंटाइन में रह रहे लोगों के बारे में सूचना एकत्र कर रहा है और दिशा निर्देशों के अनुसार आवश्यक सैंपल भी लिए जा रहे हैं। गौरतलब है कि हाल ही में ऑल तागिन छात्र संघ ने दापोरिजो नगरीय क्षेत्र के क्वारंटाइन सेंटर्स का दौरा कर इसमें रह रहे लोगों से स्वास्थ्य सुविधाओं की जानकारी ली थी।
कलेक्शन नहीं हुआ है बोल के बता रहे हैं। और मेडिकल स्टाफ जो है कि वहाँ में रेगुलरली आता ही नहीं, बिल्कुल चार दिन हो गया नहीं आ, नहीं आता है बोल के बता रहे हैं। यहाँ में नोडल ऑफिसर आता ज़रूर है, मेडिकल स्टाफ आता ज़रूर है, लेकिन अभी तक सैंपल कलेक्शन नहीं हुआ है। अभी का स्टेज में आप लोग ऐसे लापरवाही नहीं कर सकता है।
हमारे एसओपी के तहत आ, जो भी रिटर्नीज आएगा after three days fourth day में हम लोग को सैंपल लेना है, क्योंकि वायरस जो है आफ्टर टू डेज दिखाया जाता है, तो ये क्लियरली मेंशन है। तो इसलिए हम जो आता है, हमारा रिटर्नीज आता है तो बैच वाइज में आता है, कभी दो आता है, जैसे आज का दिन में सिर्फ दो आया एक बस में। उस दिन में जो हमने अभी रजिस्टर को चेक किया प्रॉपरली और देखा तो फिफ्टीन को आया हुआ था, और सीदोनी का जो रिटर्नीज आया वो सेवनटीन एटीन को आया। मगर मैं फिर से कह रहा हूँ, ये सैंपल कलेक्शन के जो है मैं बार बार कंसेप्ट क्लियर कर रहा हूँ, ये थर्ड डे के बाद लिया जाता है, ऐसा नहीं कि फर्स्ट डे में लेना है। काफ़ी क्वारंटीज ने हमें कहा भी है पहले कि दूसरे जगह में फर्स्ट डे में ले रहा है, तो वो गलत है। एक्चुअली जहाँ भी लिया जा रहा है वो गलत है, और सैंपल जो क्लियरली मेंशन है it should be taken after three days. और सीदोनी में जैसे हमारे सीदोनी में हमने सेवनटीन को डाल दिया, एटीन को डाल दिया, तो वो थर्ड पर्सन जो है एटीन को जो आया तो उसको मिला के उसका थर्ड डे में जब लेगा तो ऑब्वियसली जो फर्स्ट पर्सन है उसका।
चीन की विस्तारवादी नीति और लद्दाख के गलवान घाटी में भारतीय सैनिकों पर हमले के खिलाफ देश भर में प्रदर्शन जारी है। वेस्ट बंगाल के कोलकाता में बड़ी संख्या में लोगों ने चीन के खिलाफ प्रदर्शन किया। उन्होंने देशवासियों से चीन के बने उत्पादों का बहिष्कार कर उसे आर्थिक रूप से चोट पहुंचाने की अपील की। केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने आज कान फिल्म मार्केट 2020 में भारतीय पवेलियन का ऑनलाइन उद्घाटन किया। इस अवसर पर श्री जावड़ेकर ने कहा कि सरकार ने देश में अंतर्राष्ट्रीय फिल्मों की शूटिंग के लिए त्वरित गति से मंजूरी के लिए फिल्म सुविधा केंद्र की पहल की है। उन्होंने दुनिया भर के फिल्म निर्माताओं से भारत में फिल्मों की शूटिंग करने और ग्लोबल मार्केट के लिए फिल्में बनाने का आह्वान किया। इस अवसर पर केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्रालय के सचिव अमित खरे ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले वर्ष चार बार भारतीय फिल्म जगत की हस्तियों से मुलाकात की थी। इससे भारतीय फिल्म उद्योग घटनाक्रम पर सरकार की उच्च स्तर की प्रतिबद्धता का पता चलता है।
2021 will be the centenary of the legendary filmmaker Satyajit Ray. He was born on 2nd May 1921, and next year is the centenary. And together with FICCI, with all the filmmakers, I think we will plan a big event at Cannes so that we can showcase, we can have a retrospective.
राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन बल की बारहवीं बटालियन ने पूर्वोत्तर के विभिन्न इलाकों में आपदा के समय लोगों की सहायता के अलावा योग अभ्यास विषय पर भी जागरूकता पैदा कर रही है। एनडीआरएफ के जवानों ने कल अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर पापुमपारे जिले के दोईमुख और होलोंगी लोअर दिबांग वैली ज़िले के रोइंग, वेस्ट कामेंग ज़िले के दिरांग, असम के सोनितपुर, मणिपुर के इम्फाल और नागालैंड के कोहिमा में योग अभ्यास किया। एनडीआरएफ की बारहवीं बटालियन के कमांडेंट अरुण देवगम ने बताया कि स्थानीय लोगों को स्वस्थ स्वस्थ रहने के लिए योग को अपनाने के लिए प्रोत्साहित किया जा रहा है। Arunachal Samachar के आज के अंक में इतना ही। हम कल फिर हाजिर होंगे अरुणाचल और देश दुनिया की खबरों के साथ। आप देखते रहिए अरुण प्रभा। नमस्कार।